प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज मैं आप सबके सामने नीतिवचन के 22वें अध्याय से छठा पद रखना चाहता हूँ। नीतिवचन के 22 के 6 में हम पढ़ते हैं, बालक को शिक्षा उसी मार्ग की दे जिसमें उसे चलना चाहिए और वो बुढ़ापे में भी नहीं हटेगा। ये पद हम सभी लोग जानते हैं, हमने सबने पढ़ा है, लेकिन अक्सर इस पद को जिस गंभीरता के साथ लेना चाहिए वो हम नहीं लेते हैं। बहुत सारे लोग इस पद को इस तरह से पढ़ते हैं, बालक को शिक्षा उसी मार्ग की दे। हिंदी में अनुवाद भी ऐसा हुआ है, जिसके कारण और गलतफहमी हो जाती है। एक्चुअली अंग्रेजी में बहुत ही एक्यूरेट अनुवाद हुआ है और पता नहीं हिंदी अनुवाद करते समय वो लोग क्या सोच रहे थे। इस शब्द का सही सही अनुवाद है, बालक को उसी मार्ग का प्रशिक्षण दो। शिक्षा नहीं, शिक्षा में और प्रशिक्षण में बहुत फर्क है। या बालक को उस मार्ग का अभ्यास दो। शिक्षा में और प्रशिक्षण में क्या अंतर है? शिक्षा में और अभ्यास में क्या अंतर है? दोनों में जमीन आसमान का फर्क है, लेकिन हम में से अधिकतर लोग ऐसे नालायक है कि इस अंतर को नहीं समझते और इस कारण अपने बच्चों को जो प्रशिक्षण देना चाहिए, जो अभ्यास देना चाहिए, वो नहीं देते हैं। मैं अपने जीवन से शिक्षा और अभ्यास के बीच में जो अंतर है वो आपको बताना चाहता हूँ।
शिक्षा का मतलब है बस बता दिए क्या है क्या है क्या है। अभ्यास का मतलब है कि उसका किस तरह से उपयोग करना है, आप क्रमबद्ध तरीके से उसको ट्रेनिंग दे रहे हैं। इसका एक मेरे जीवन से सर्वोत्तम उदाहरण मैं आपको बताना चाहता हूँ। हम लोग मे, मेरा साला आ, सारा पालन पोषण ग्वालियर में हुआ था, जहाँ भाई रंजीत प्रभु की सेवा करते हैं। हमारे चर्च में एक मिशनरी दंपत्ति थे, विदेशी मिशनरी थे। उनकी वाइफ अपने किचन वगैरह के काम के साथ साथ जब भी उनको फ्री टाइम मिलता था, एक पोर्टेबल टाइपराइटर पर टाइप करती रहती थी। जितना उनको पत्रों का जवाब देना था सब टाइपराइटिंग से देती थी। बचपन से मैंने ये देखा था कि कैसे तेजी से, बिजली की गति से उनकी उंगलियाँ चलती हैं। इसलिए मेरे मन में भी मोह आया कि मैं भी टाइपराइटिंग सीखूं। मैं जब आठवीं क्लास में पहुँचा तो गर्मी की छुट्टियों में मैंने पापा से अनुरोध किया कि मैं टाइपराइटिंग सीखना चाहता हूँ, और वहीं सामने ही एक टाइपराइटिंग इंस्टीट्यूट था। पापा ने मुझे ज्वाइन करवा दिया। ज्वाइन करवाया तो पहले ही दिन मेरे अध्यापक ने आकर सबसे पहले तो ये बताया कि ये टाइपराइटर है, इस टाइपराइटर में क्या है, कैसे है, कुंजियाँ कैसी हैं, सब कुछ उन्होंने बता दिया। उन्होंने टाइपराइटर उठाकर नीचे से मुझे दिखाया कि इसमें लूब्रिकेशन कैसे करना होता है जिससे कि वो सही सही रीति से काम करे। पहला दिन लगभग इसी तरह के ट्रेनिंग में बीत गया। उसके बाद उन्होंने मुझसे कहा कि अपनी उंगलियाँ फलाने लाइन पर रखो और एक एक करके अक्षर टाइप करो। तो अक्षर आजकल तो टाइपराइटर तो दिखते ही नहीं हैं, पता नहीं उत्तर भारत में है या नहीं, केरल में तो दिखते ही नहीं हैं, यहाँ तो सब कंप्यूटर का प्रचलन है। जिस लाइन पर अपने को प्रैक्टिस करनी होती है उसमें A S D F G semicolon L K J H अक्षर है। बस मुझे एक घंटे की जो ट्रेनिंग है उसमें A S D F G semicolon ये अक्षर टाइप करने पड़ते थे।
शुरू शुरू में बहुत स्लो होता था, इतना ही नहीं, जब उस जमाने के टाइपराइटर ऐसे बेहुदा टाइपराइटर होते थे कि कई बार एक अक्षर टाइप करो तो वो की वो जो है जंप कर जाता था या बहुत सारे कीज जो हैं वो एक दूसरे में फंस जाती थी। पहले ही दिन मुझे बड़ी कुंठा हुई, फ्रस्ट्रेशन, कि वो मेम जो है, मेम साहब तो बिजली की गति से टाइप करती हैं और मैं धीरे धीरे भी जो है चार अक्षर नहीं टाइप कर पा रहा। तो मैंने एक निर्णय लिया कि जो लेसन है उसको मारो गोली, अगले दिन से अपन जो है खूब तेजी से टाइप करेंगे। तो अगले दिन जैसे ही अध्यापक ने आके मुझे बताया कि कल के सामान टाइप करो, तो मैं हाँ हूँ हूँ करने लगा। जब उनकी नजर फिरी तो मैं मन माना टाइप करने लगा और सच कह रहा हूँ प्रिय भाई और बहनों, मन माना टाइप किया, सारी कुंजियाँ एक दूसरे में उलझ गई और सारे अक्षर गड़बड़ होने लगे, कुछ नहीं हो पाया। मैं और ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड या कुंठित हो गया। मैं और मेहनत से अपने साथ एक अंग्रेजी किताब ले गया था, उसमें से टाइप करने की कोशिश की। किताब को देख के टाइप करने की तो छोड़िए, ढंग से एक शब्द भी टाइप नहीं कर पाया। अध्यापक आए, उन्होंने ये देख के जो है सर पीट लिया। उन्होंने कहा, बेटा तुम ऐसा मत करो, तुम मैंने जो बताया A S B F G semicolon L K J H इतने अक्षर टाइप करो। मैंने पूछा कि फिर ए से जेड तक मैं कब टाइप करूँगा? उन्होंने कहा बेटा अभी समय लगेगा, कम से कम एक महीना तो अक्षर सीखने के लिए लगेगा, उसके बाद दो महीने कम से कम जो है शब्द टाइप करने के लिए लगेंगे। और मैंने पूछा कि फिर स्पीड से कैसे टाइप कर, कब करूँगा? तो उन्होंने कहा कि तीन महीने से ज्यादा लगेंगे बेटा, अनुमान मान के चलो कि छह महीने में तुम स्पीड में टाइप कर सकोगे। ये सुन के मैं और कुंठित हो गया। मुझे लगा कि अध्यापक मुझे बेवकूफ बना रहा है, उसको फीस लेना है हर महीने इसलिए कर रहा है। तो वो उधर को मुड़े तो मैं फिर जो है मनमाना टाइप करने लगा। हफ्ते भर के बाद अध्यापक ने सर पीट लिया, पापा को बुला के बताया कि आप अपने बच्चे को घर ले जाइए और फीस जो आपने जमा की है वो भी वापस ले जाइए। उस साल टाइप नहीं सीख पाया। जब मैं नाइन्थ में पहुँचा, मेरे पापा बहुत तेजी से टाइप करते हैं। पापा ने से मैंने फिर कहा कि मुझे टाइप के लिए भेज दीजिए। तो पापा बहुत बिगड़े कि तुझे ढंग से आ, वहाँ सीखना सीखने की इच्छा नहीं है। मैंने बहुत फादर से मिन्नत की कि मुझे भेज दीजिए।
फादर ने भेजा नाइन्थ में। मैं तो मतलब वो कुत्ते की दुम जो है टेढ़ी है, वो सीधी नहीं हुई। अध्यापक उधर को मुड़े तो मैं फिर जो है मनमाना टाइप करने लगूं। हफ़्ते के भर के बाद फिर अध्यापक ने पापा को बुला के कहा कि इस बच्चे को ले जाइए, आइंदा इसको वापस ना लाएँ। लेकिन तब तक मेरे मन में बड़ी इच्छा थी, मैंने पापा से रिक्वेस्ट किया तो पापा ने कहा, एक शर्त पे मैं तुझे कंटिन्यू करने दूँगा, अध्यापक जो जैसा कहते हैं वैसा करो। और उन्होंने अध्यापक से कहा कि बेटे को एक चांस और दिया जाए। उसके बाद अध्यापक ने बाकायदा जो कहा वैसा ही मैंने किया। उसका परिणाम क्या हुआ कि मेरी जो दो महीने की छुट्टी थी, उसमें पूरे के पूरे कीबोर्ड पर मेरा हाथ जम गया। यह मैं आपको बता रहा हूँ 1970 से पहले की बात। इसका परिणाम यह हुआ कि क्रमबद्ध तरीके से मैं टाइप करना सीख गया और कंप्यूटर युग आने के बाद, बल्कि कंप्यूटर युग के पहले ही 1978 से उन्नीस सौ इक्यासी से 1981 से मैं अपना सारा काम टाइपराइटर पे करता था, सब कुछ। 1981 में मुझे एक पोर्टेबल टाइपराइटर मिल गया था और मैं जहाँ भी जाता था एक बैकपैक में उसको ले जाता था। लोग कहते थे कि हाँ आ, वो टाइपराइटर वाला प्रीचर। आज मैं अपना सारा काम टाइपराइटर से करता हूँ और इतनी तेज़ी से टाइप करता हूँ कि मेरी उंगलियाँ भी कई बार आपको नहीं दिखाई देंगी। सवाल यह है कि एक बार जब मेरे अध्यापक ने आकर मुझे सब कुछ बता दिया, ये टाइपराइटर है, इसमें ये अक्षर है, एक लाइन में A S D F G semicolon L K J H है, दूसरे लाइन में फलाने अक्षर है, तीसरे लाइन में फलाने अक्षर है, सबसे ऊपर नंबर है। ये सब बताने के बाद जब मुझे पूरी जानकारी हो गई टाइपराइटर के बारे में, तो फिर मैं क्यों स्पीड में टाइप नहीं कर पाया? और दो महीने प्रैक्टिस करने के बाद स्पीड में क्यों टाइप कर पाया? जब अध्यापक ने मुझे पूरी जानकारी दी तो वो शिक्षा थी, उन्होंने मुझे शिक्षा दी। टाइपराइटर क्या होता है, उसमें कितने लाइन होते हैं, उसमें क्या अक्षर है, लेकिन शिक्षा देने के साथ साथ आपको अभ्यास नहीं हो जाता है। शिक्षा अलग चीज है, अभ्यास अलग चीज है।
शिक्षा मुझे बहुत अच्छी मिली थी, लेकिन शिक्षा के साथ साथ मैं टाइप नहीं करने लगा, मुझे अभ्यास करना पड़ा। अभ्यास करने के बाद गति इतनी हो गई कि लोग देख के हैरान हो जाते थे कि इतनी तेजी से टाइप कर रहा है। हम जब बच्चों को शिक्षा देते हैं तो मुँह जवानी यदि शिक्षा दे देते हैं, वो अभ्यास नहीं है, प्रशिक्षण नहीं है। कई माँ बाप को ऐसा लगता है कि बस बच्चों को हमने बता दिया, बाइबल पढ़ के सुना दिया, अब वो बच्चा जो है सही रास्ते पे चलेगा। नहीं, प्रभु का वचन ये नहीं कहता है कि बच्चे को शिक्षा दे। हिंदी में वो अनुवाद गलत है। प्रभु का वचन ये कहता है कि बालक को प्रशिक्षण उस मार्ग को का दे जिसे उसे चलना चाहिए। तो आज संपुष्ट परिवार से संबंधित ये विषय जितने माँ बाप आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सबको ये बात समझ लेनी चाहिए कि प्रभु का वचन ये नहीं कहता है कि शिक्षा दो, प्रभु का वचन यहाँ ये कहता है कि प्रशिक्षण दो। प्रभु का वचन ये कहता है अभ्यास करवाओ। आप जानते होंगे, आपने सुना होगा, खासकर जो उत्तर भारत में है वे लोग जानते हैं कि उत्तर भारत में जो शास्त्रीय संगीत के एक्सपर्ट्स हैं वे लोग एक दिन में चार चार, पांच पांच, छह छह घंटे, आठ आठ घंटे रियाज करते हैं। रियाज आपने सुना होगा। जो सर्वोत्तम क्लासिकल म्यूजिक के गायक हैं वे अक्सर कहते हैं कि रियाज करते हैं। रियाज का क्या मतलब है? प्रैक्टिस। क्लासिकल म्यूजिक के प्रैक्टिस को अक्सर रियाज शब्द से इंडिकेट किया जाता है। प्रैक्टिस। सवाल यह है कि प्रैक्टिस की क्या जरूरत है? वे लोग तो क्लासिकल म्यूजिक की एबीसीडी जानते हैं। उत्तर यह है कि किसी विषय की एबीसीडी जानने से आप उस विषय में दक्ष नहीं हो जाते हैं। आदम हव्वा की कहानी सुन ली, काइन हाबेल की कहानी सुन ली, नूह की कहानी सुन ली, उड़ाओ पुत्र की कहानी सुन ली, तो उसका मतलब ये नहीं है कि उस कहानी के पीछे छुपा हुआ जो उपदेश है उसको वो लोग समझ लेंगे। नहीं। इस कारण आज जो माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, प्रिय भाई, प्रिय बहन, हम में से निन्यानवे प्रतिशत लोग बच्चों को शिक्षा दे देते हैं, प्रशिक्षण नहीं देते हैं।
शिक्षा और प्रशिक्षण, शिक्षा और ट्रेनिंग में आज शाम को अंतर समझ लीजिए। यदि आप सिर्फ शिक्षा देते हैं तो उसके सिर में थोड़ा बहुत ज्ञान भर दिया, लेकिन भले और बुरे में अंतर करने की शक्ति उस बच्चे को नहीं दिया। जब प्रभु का वचन कहता है कि बच्चे को प्रशिक्षण, ट्रेनिंग उस मार्ग का दो, तो इसका मतलब यह है कि जिस तरह से गधों के समान दो महीने झक मार के मैंने A, A S D F G semicolon L K J H type किया, उस तरह से आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने बच्चे को जीवन के हर मार्ग के बारे में प्रशिक्षण दें। सवाल यह है कि प्रशिक्षण किस बात का दें, सवाल यह है कि प्रशिक्षण कैसे दें, सवाल यह है कि यहाँ पर ऐसा क्यों एक पद में प्रभु के वचन ने उसका जो सारांश है वो बता के क्यों छोड़ दिया? इसलिए छोड़ दिया कि आपकी भी कुछ जिम्मेदारी बनती है, माँ-बाप की जिम्मेदारी बनती है। जैसा मैंने पचास बार कहा है, हम जिस समाज में रहते हैं वहां पे कुत्ते कुतिया भी पिल्ले पैदा करते हैं। मनुष्य जब बच्चों को जन्म देता है, बस काफी सारे बच्चे पैदा कर दिए, सड़क पे छोड़ दिया, ऐसा नहीं होता है। मनुष्य का बच्चा जब पैदा होता है तो उसके लिए माँ-बाप को पैदाइश के पहले तैयारी करनी चाहिए, और एक बार जब वो पैदा हो जाता है तो उसके बाद बीस, पच्चीस या तीस साल तक वो आपकी छत्र छाया में रहता है। क्यों, क्यों ऐसा प्रभु ने किया? जैसे पिल्लों को दो चार दिन दूध पिलाने के बाद कुतिया सड़क पे छोड़ देती है, मनुष्य क्यों अपने बच्चों को नहीं छोड़ देता है? परमेश्वर ने क्यों मनुष्य के बच्चों को ऐसी योग्यता नहीं दी? जानवर बच्चे देते हैं, बच्चा पाँच मिनट के बाद खड़ा हो जाता है पैरों पे, मनुष्य के बच्चे पाँच मिनट में क्यों खड़े नहीं होते? परमेश्वर ने बच्चों को माँ-बाप के ऊपर आश्रित इसलिए किया है कि मनुष्य जब इस संसार में पैदा होता है तब उसको पैरों पे खड़े होने के साथ-साथ उसका काम नहीं होता है, उसको ट्रेनिंग चाहिए, प्रशिक्षण चाहिए। और वो ट्रेनिंग या प्रशिक्षण एक साल के लिए या दो साल के लिए नहीं, औसत यदि हम ले लें तो बीस साल के लिए प्रशिक्षण लेना होता है।
आजकल बच्चे कुछ जल्दी घर छोड़ के कॉलेजेस में चले जाते हैं, लेकिन इवन जब जो घर छोड़ के चले जाते हैं वो लोग भी कम से कम 18 साल की उम्र तक तो माँ बाप के ऊपर आश्रित रहते हैं, और जितने समय वो कॉलेज में पढ़ते हैं तब भी माँ बाप के ऊपर आश्रित रहते हैं। तो भले ही आपके छत तले से वो हॉस्टल चला जाए या चली जाए अपनी पढ़ाई के लिए, लेकिन इसके बावजूद आज आधुनिक युग में भी बच्चा 24-25 साल तक आपके ऊपर आश्रित रहता है। क्यों? इसलिए कि मनुष्य के बच्चे या बच्ची का जो ट्रेनिंग है, जो परिशीलन है, उसको जो अभ्यास दिया जाना है, उसके लिए इतने सालों की जरूरत है। मनुष्य जानवर नहीं है कि पैदा होते हुए होते ही उसको आप जो है धक्का दे के बाहर कर दे कि अब जा, तू पैर पे खड़ा हो गया है, हफ्ते दो हफ्ते दूध पी लिए, तेरी आँख खुल गई है, अब तू अपने रास्ते जा। नहीं, 20 से 25 साल का ट्रेनिंग, परिशीलन, अभ्यास मनुष्य के बच्चे के लिए जरूरी है, इसलिए कि ये मनुष्य जीवन जानवरों का जीवन नहीं है। मनुष्य जीवन एक ऐसा जीवन है जिसमें वो भले और बुरे की पहचान पाकर अपने स्वयं की स्वेच्छा से प्रभु यीशु को मुक्तिदाता ग्रहण करके स्वेच्छा से आत्मिक जीवन जिए और स्वेच्छा से पवित्र जीवन भी जिए। ये अपने आप नहीं आता है। इस विषय में पवित्र बाइबल से कहानियाँ सुनने के साथ-साथ इस विषय में ज्ञान नहीं आ जाता है। इस विषय में बाइबल से आप यदि कुछ चीजें सुना दें तो उस बच्चे को शिक्षा मिल जाती है, लेकिन उसको अभ्यास नहीं होता है। ये समझकर हमको आ, हम आगे बढ़ेंगे। यदि हम बच्चे को आत्मिक जीवन का अभ्यास करवाना चाहते हैं, ट्रेनिंग देना चाहते हैं, तो क्या करना होगा? ट्रेनिंग नहीं दे तो क्या होगा? ट्रेनिंग यदि नहीं देंगे, देखिए ट्रेनिंग देंगे तो भी हमारे कुछ बच्चे उड़ाऊ पुत्र निकलेंगे। प्रभु यीशु ने जिस उड़ाऊ पुत्र के बारे में कहा था, उसमें पिता परमेश्वर को प्रदर्शित करते हैं। चूँकि उस उड़ाऊ पुत्र के कहानी के में पिता परमेश्वर को प्रदर्शित करते हैं, इसलिए हम इस बात को समझ सकते हैं कि उड़ाऊ पुत्र को आवश्यक ट्रेनिंग घर में मिल गई थी, इसके बावजूद वो बर्बाद हो गया।
ये बात अलग है कि घर में जो ट्रेनिंग मिली थी उस ट्रेनिंग के कारण वो घर वापस आ गया, लेकिन घर में सर्वोत्तम ट्रेनिंग मिलने के बावजूद वो घर छोड़ के चला गया, जो कि प्रभु के वचन से हमें ये बात याद दिलाता है कि आप अपने बच्चे को सर्वोत्तम ट्रेनिंग देंगे, इसके बावजूद आपके कुछ बच्चे बर्बाद हो जाएँगे। फर्क यह है कि जिन बच्चों को बचपन से सही रीति से ट्रेनिंग दी जाती है, वे जब अपने जीवन में पूरी तरह से बर्बादी को देख लेते हैं, मतलब बर्बादी की चरम सीमा तक जब वे पहुँच जाते हैं, तब अचानक उनको याद आता है कि मेरे जीवन में जो कुछ हो रहा है ये परमेश्वर के प्रति समर्पण ना होने के कारण है, और इस कारण वे अपने आप को परमेश्वर के प्रति या अपने पिता के प्रति दोबारा समर्पित करते हैं। मैं इस तरह के कई लोगों को जानता हूँ जिन्होंने बर्बादी की गहराइयों में जाने के बाद अपने आप को परमेश्वर के प्रति समर्पित किया, और जिस तरह से उड़ाऊ पुत्र को पिता ने दौड़कर उसको लपेट लिया था, लिपटा लिया था, उसी तरह से जो लोग जीवन की बर्बादी को देखने के बाद वापस आते हैं, पिता दौड़ के उनको गले से लगा लेते हैं, उसके बाद उनको जो जीवन देते हैं वो एक अनोखा जीवन होता है। तो यदि आप अपने बच्चे को अच्छी ट्रेनिंग देंगे तो भी कुछ बच्चे बर्बाद हो जाएँगे, लेकिन जब बर्बादी की चरम सीमा आ जाएगी तब वे अपने आप को परमेश्वर के प्रति पुनर्समर्पित करेंगे, और उसके साथ-साथ उनका जीवन जितना अद्भुत हो जाएगा, वे जितने लोगों के लिए अनुग्रह का कारण होंगे वो अपने आप में अनोखा होगा। तो यदि आप अपने बच्चे को ट्रेनिंग देते हैं तो भी कुछ तो बर्बाद हो जाएँगे। ट्रेनिंग ना दें तो, ट्रेनिंग ना दें तो शत प्रतिशत बच्चे बर्बाद हो जाएँगे। इसलिए कि जब एक बच्चा संसार में जन्म लेता है तो वो भले और बुरे के ज्ञान के साथ जन्म नहीं लेता है। उसका दिमाग बिल्कुल खाली होता है। सबसे पहले वो अपनी माँ को पहचानता है, उसके बाद वो अपने पिता को पहचानता है। धीरे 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 उसकी पहचान बढ़ती चली जाती है। लेकिन माँ और बाप को पहचानने के अलावा उसको जीवन में और भी बहुत सारी बातें जानना और पहचानना जरूरी है।
और ये परमेश्वर ने ही इसलिए निर्धारित किया है कि मनुष्य के बच्चे अपने माँ-बाप के साथ लगभग दो दशाब्दी औसत 20 साल के आसपास रहेंगे। और इन 20 सालों में माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि बच्चों को आवश्यक ट्रेनिंग दें, आवश्यक अभ्यास करवाएँ। नहीं करवाएँगे आपके बच्चे शत प्रतिशत बर्बाद हो जाएँगे। इसका सर्वोत्तम उदाहरण है पाश्चात्य राज्य। पाश्चात्य राज्यों में बच्चा लगभग पंद्रह साल का हो जाता है तो माँ-बाप प्रोत्साहित करते हैं कि अब तू नौकरी कर ले। आप पूछेंगे पंद्रह साल की उम्र में नौकरी? जी हाँ, पाश्चात्य राज्यों में पंद्रह साल के बच्चों के लिए नौकरी के बहुत अवसर होते हैं। जैसे आ, अपने भारत में घरों में लॉन लगाने की परंपरा नहीं है, लेकिन विकसित राष्ट्रों में घरों के सामने लॉन लगाना जरूरी माना जाता है। उसमें जिस विशेष प्रकार की घास लगाई जाती है, बीच-बीच में उसकी कटिंग जरूरी है। पाश्चात्य राज्यों में बच्चे जब पंद्रह साल के हो जाते हैं तब माँ-बाप उनको प्रोत्साहित करते हैं कि जाओ अड़ोस पड़ोस में जो लॉन है उनकी कटिंग करो। और ये बच्चे छुट्टी के दिन सुबह से शाम तक लॉन की कटिंग करके जेब खर्च अर्न करते हैं। उसके अलावा लड़कियों को यह बताया जाता है कि दूसरों के घरों में जाकर वे जब नौकरी के लिए जाते हैं तब उनके बच्चे देखो, और लड़कियाँ ये काम करती हैं। इस तरह से पाश्चात्य राज्यों में पंद्रह साल की उम्र से, लगभग पंद्रह साल की उम्र से बच्चे नौकरी करना शुरू कर देते हैं। अठारह साल होते होते माँ-बाप का नजरिया ये होता है कि तीन साल में तू अपने पैर पे खड़ा हो गया है या खड़ी हो गई है, अब तू रास्ता नाप। शब्दशः पाश्चात्य राज्यों में बहुत सारे परिवारों में यह हो रहा है कि पंद्रह साल में तूने नौकरी आरंभ की, अठारह साल होते होते तेरे पास इनकम का रास्ता हो गया। हाँ, कुछ बच्चे अखबार बांटते हैं। ये पाश्चात्य राज्यों में अखबार बांटने का काफी बड़ा काम जो है वो लड़के करते हैं, ना कि एडल्ट, ना कि वयस्क लोग। तो अठारह होते होते बहुत सारे बच्चों को काफी इनकम होने लगती है। माँ-बाप कह देते हैं कि अब तुम जो है रास्ता नापो। इनमें से कई बच्चे घर छोड़ के इधर उधर जाकर या तो किसी साथी के साथ या अपने आप एक आध काल कोठरी किराए पे ले लेते हैं और फिर नौकरी भी करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं।
परिणाम क्या है? परिणाम यह है कि जब उनके माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं माँ बाप को ले जाकर बूढ़ों के लिए जो ओल्ड एज होम होता है, वहाँ भर्ती कर देते हैं। महीने में एक आध बार जाकर माँ बाप को विजिट करके आते हैं। भारतीय परिवारों में ऐसा होता है क्या? भारतीय परिवारों में बच्चे अपने माँ बाप का सामान्य परिवारों में, जो परमेश्वर का भय मानते हैं, ऐसे परिवारों में बच्चे बुढ़ापे में माँ बाप का खास ख्याल रखते हैं। वहाँ नहीं रखते। क्यों? 18 साल की उम्र में जिसको धकेल के घर के बाहर कर दिया, वो अब माँ बाप का क्या ख्याल रखेगा? उसी तरह से बच्चे जब एक बार घर छोड़ के चले जाते हैं तो वो कहाँ रह रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, उनकी शादी कैसे होगी, ये सब बच्चे अपने आप देखते हैं। देख लीजिए, इस सिस्टम के कारण आज पाश्चात्य राज्यों में कितनी बर्बादी है। माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, ओल्ड एज होम में धकेल दिया जाता है। और जब कोविड सीजन आया तो इन ओल्ड एज होमों में जो डुकरा डुकरी पड़े हुए हैं, उनके संचालकों में से बहुतों के बारे में यह रिपोर्ट है कि उन्होंने दवा करने के बदले डुकरा डुकरी को मार जाने दिया। क्यों? इसलिए कि ओल्ड एज होम जाने से पहले आपने जो पैसा जमा करवाया था, डुकरा डुकरिया के मरने के बाद वो पैसा उनका हो जाता है। तो दवा दारू करने के बदले उन्होंने सोचा कि खत्म हो जाए तो मेहनत बचे, नए लोगों को ले लेंगे, उन्होंने जो पैसा जमा किया था वो अपना हो जाएगा, कुछ और नया नगद नारायण आ जाएगा। बच्चों की क्या स्थिति है? बच्चों की स्थिति पाश्चात्य राज्यों में बहुत खराब है, बहुत ही खराब है। माँ बाप का मार्ग निर्देशन नहीं, इसलिए मनमाने रास्तों पर जाते हैं। पाश्चात्य राज्यों में अपराध की संख्या, ड्रग एडिक्शन की संख्या, हर तरह के कुकर्म की संख्या बहुत अधिक है। इन सब का क्या कारण है? कारण यह है कि प्रभु के वचन में बच्चों को प्रशिक्षण देने के लिए जो कहा गया है, वो प्रशिक्षण देना उन्होंने बंद कर दिया। उसके बदले बच्चों को थोड़ा बहुत पढ़ा दिया, पंद्रह साल की उम्र में नौकरी के लिए भेज दिया, अठारह साल की उम्र में लात मार के अलग कर दिया। बच्चे भी बर्बाद, माँ बाप भी बर्बाद। मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ।
मेरे फादर तिरानवे साल के हैं, 93। आज से साढ़े तीन साल पहले उनके गाँव से हम उनको अपने साथ लाके ले आए, जब उनकी तबीयत बहुत खराब हो गई। उनकी जिद थी कि गाँव में ही रहेंगे, लेकिन साढ़े तीन साल पहले जब वो मृत्यु के करीब आए तब हम उनको यहाँ ले, क्यों ले आए? भारतीय परिवारों में पाश्चात्य राज्यों के समान बच्चे को लात मार के घर के बाहर करने का वो सिस्टम नहीं है। मैं अपने माँ-बाप के साथ लगभग चौबीस साल तक रहा था। चौबीस साल की उम्र में जब एमएससी वगैरह करने मैंने कर लिया, उसके बाद फिर मैं उनसे अलग हुआ, नौकरी कर ली। लेकिन चौबीस साल तक, इवन चौबीस साल जब मैं घर छोड़ के चला गया तब वो लोग नहीं चाहते थे कि मैं जाऊँ, लेकिन कई कारणों से मैं आगे की पढ़ाई लिखाई वगैरह को सोच के घर से चला गया था। तो भारतीय परिवारों में इस तरह से पंद्रह साल की उम्र में नौकरी करवाना, अठारह साल की उम्र में लात मार के बाहर कर देना, ये नहीं है। इसलिए बच्चे माँ-बाप के प्रति अभी भी काफी समर्पित हैं, लेकिन ये समर्पण धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, बहुत कम होता जा रहा है। हम रोज कहानी सुनते हैं कि बेटे ने पिता से या पिता की मृत्यु के बाद माँ से साइन करवा लिया और उसके बाद माँ को ले जाके यहाँ वहाँ किसी जगह ले गए और वहाँ छोड़ के भाग आए। माँ पढ़ी लिखी नहीं है और फोन वगैरह नहीं है, वो जिंदगी भर सड़क पर भीख मांगती गई रही। इस तरह के मैंने सैकड़ों केस देखे हैं। जब भीख मांगती हुई किसी स्त्री या पुरुष से जब पूछता हूँ कि अरे तुमको तो देखने से ऐसा लगता है कि तुम किसी अच्छे भले संभ्रांत परिवार के हो, तब वो बताते हैं मैं क्या करूँ, मेरे बेटे बेटी ने मुझसे प्रॉपर्टी पे साइन करवा लिया, उसके बाद मुझे घर से बाहर निकाल दिया, जानवरों के समान दुत्कार दिया। ये ना केवल छोटे परिवारों में हो रहा है, हिंदुस्तान के करोड़पति परिवारों में हो रहा है। पिछले दिनों मैंने एक व्यक्ति का इंटरव्यू देखा, उसकी प्रॉपर्टी लगभग दस हजार करोड़ रुपए थी। दस हजार करोड़ रुपए।
उस आदमी ने सोचा कि अब मैं साठ सत्तर साल का हो गया हूँ, सारी प्रॉपर्टी बेटे के नाम कर देता हूँ। बेटे के नाम कर दिया, अगले दिन बेटे ने उसको बाहर निकाल दिया, जिस आदमी की प्रॉपर्टी दस हजार करोड़ थी। ये तो उसके ऊपर प्रभु की दया हुई कि उसके मित्रों ने, जब वो धनी था तब उसने मित्रों की मदद की थी, उन मित्रों ने उसको बचा लिया, खान पान का इंतजाम कर दिया। क्यों ये होता है? आप कहेंगे कि नहीं, मेरा बेटा ऐसा नहीं करेगा, मेरी बेटी ऐसी नहीं करेगी। जो माँ बाप इस तरह से अपने बेटे या बेटी के प्रति अंधभक्ति रखते हैं, उनके साथ तो ये जरूर होता है। मैंने बहुत देखा है। इन सब के पीछे मूल कारण यह है कि हम अपने बेटे बेटी को जो ट्रेनिंग देना है, जो परिशीलन देना है, जो अभ्यास करवाना है, वो नहीं करवाते हैं। बस बचपन से बाइबल की कहानियाँ सुना दी, काम खत्म। ये परिशीलन नहीं है, ये ट्रेनिंग नहीं है, ये प्रशिक्षण नहीं है। ये तो आपने यांत्रिक तौर पर, यांत्रिक तरीके से उनको बस कहानी सुना दी। बच्चे को पैदाइश के पहले से प्रशिक्षण देना है। इसके प्रशिक्षण के कई घटक हैं। एक आध बार मैं हिंट कर चुका हूँ और आज मैं आपको क्रमबद्ध तरीके से सुनाना चाहता हूँ या बताना चाहता हूँ कि अपने बेटे या बेटी को प्रशिक्षण कैसे देना है। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोगों ने मेरे अनुरोध के बाद डायरी मेंटेन करना शुरू कर दिया होगा और प्रभु के वचन से जो भी प्रकाश मिलता है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप उस प्रकाश को नोट करते चले जा रहे हैं। फिर से मैं याद दिलाना चाहता हूं, यदि आप सोचते हैं कि मैं वो सब मन में रखूंगा, ये एक बहुत भारी भूल है। एक डायरी रखना आसमान के तारे तोड़ने के समान असंभव बात नहीं है। इसलिए अपने बच्चों को प्रशिक्षण कैसे देना है, इसको समझने के साथ-साथ इसको नोट करते चले जाएं। ना केवल इसको नोट करते चले जाना है, बल्कि किन-किन बातों का प्रशिक्षण देना है ये भी नोट करते चले जाएं। और फाइनली किन-किन बातों का, का प्रशिक्षण देना है, इन बातों को समझकर जब प्रभु के वचन से उन बातों को ग्रहण करते चले जाएँ और नोट करते चले जाएँ।
तो अब पहला प्रश्न है कि बालक को यदि प्रशिक्षण उस मार्ग का देना है तो प्रशिक्षण देने के लिए क्या-क्या करना होगा, प्रशिक्षण में क्या-क्या बातें बतानी होंगी। पहली बात, किसी भी बच्चे या बच्ची का प्रशिक्षण उसके जन्म के पहले से ही आरंभ हो जाता है। ये माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि वे बड़े भाई और भक्ति के साथ अपनी संतान के लिए प्रार्थना करें। ये प्रार्थना करें कि प्रभु हमको संतान दीजिए। विशेषकर मैं याद दिलाना चाहता हूं, आधुनिक युग में हम जिस तरह का भोजन खाते हैं और जिस तरह की नौकरियां करते हैं, उसके कारण इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि हमारे बच्चे संतानोत्पत्ति कर सकेंगे। उनके शरीरों में इस तरह का परिवर्तन आ रहा है कि इनमें से कईयों को या तो संतान उत्पन्न नहीं होती है या होने में काफी दिक्कत होती है। तो आपकी प्रार्थना का पहला विषय तो यह होना चाहिए युवा दंपतियों का कि प्रभु हमको संतान देकर पुष्ट कीजिए, क्योंकि संतानोत्पत्ति में कुछ रोल हमारा है, कुछ हिस्सा हमारा है, लेकिन सबसे बड़ा हिस्सा तो प्रभु आपका है। बालक का या हमारी संतान की जो ट्रेनिंग है, इसका आरंभ वहां पर होता है। और उसके बाद जब बच्चा मां के गर्भ में आ जाता है, तब रोज उसके लिए प्रार्थना करना, गाना गाकर सुनाना, ये बहुत जरूरी है। मैं ऐसे कई दंपतियों को जानता हूं जो जहां पति पत्नी के पेट पे हाथ रखकर प्रार्थना करता है, दोनों मिलकर गाना गाते हैं। आप कहेंगे कि बच्चा गर्भस्थ शिशु, उसके लिए पेट पर हाथ रख के प्रार्थना करने की जरूरत क्या है? देखिए, यदि आप अपने जीवन में लापरवाही से काम करना चाहते हैं और सब चीज यांत्रिक तरीके से करना चाहते हैं तो ये आपका, आपकी, आपका चुनाव है, लेकिन हर चुनाव का परिणाम भी होता है। एक शिशु को इस संसार में लाना ये हंसी खेल नहीं है, ये एक यांत्रिक प्रक्रिया नहीं है। जानवर जिस तरह से बच्चे जनते हैं और उसके बाद छोड़ देते हैं, मनुष्य एक शिशु को जब इस संसार में लाता है तो वो इस तरह की यांत्रिक प्रक्रिया नहीं है।
उसमें शरीर भी इन्वॉल्व है, मन भी इन्वॉल्व है, प्रभु भी इन्वॉल्व है। ये तीनों होने चाहिए। और यदि आप इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं तो ये समझ जाएँगे कि जब एक शिशु माँ के उदर में होता है, तब पिता की भी ज़िम्मेदारी है कि उस शिशु के लिए प्रार्थना करे, उस शिशु के लिए गाना गाए। माँ की ज़िम्मेदारी है कि वो घर में कोई भी काम करे, उसके साथ साथ प्रभु के वचन के गाने नियमित रूप से गाती जाए। यह सब सुन के आप सर पीट लेंगे शायद कि शास्त्री अंकल क्या औंधी सीधी बातें कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। माँ के गर्भ में ही शिशु को काफ़ी समझ होती है और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है जब प्रभु यीशु की माँ, प्रभु जब उनके उदर में थे, तब अपनी कजिन एलिजाबेथ से मिलने के लिए गई थी तो एलिजाबेथ के उदर में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले जो है शिशु, वो गर्भ में उछल पड़े। और एलिजाबेथ ने कहा कि मेरे बालक के प्रभु की माता श्री मेरे, मुझे मिलने के लिए आए हैं, इसलिए मेरा गर्भस्थ शिशु कितना आनंदित है। तो प्रभु के वचन में ही हमको मिलता है। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ, वैज्ञानिक अनुसंधानों से ये बात स्पष्ट हुई है कि माँ और बाप जो नज़रिया रखते हैं, उसका असर शिशु के ऊपर होता है। ऐसे बहुत सारे वैज्ञानिक उदाहरण देखे गए हैं कि जो माँ नियमित रूप से जब शिशु उसके उदर में है तो जो माँ नियमित रूप से गाने गाती हैं तो जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चा बहुत जल्दी उस गाने को रिकॉग्नाइज कर लेता है। वो बोल नहीं पाता है, लेकिन उस गाने को पहचान लेता है। क्यों? इसलिए कि जब वो माँ के गर्भ में था तब से वो ट्यून सुनता आ रहा है। इसलिए यदि आप सोचते हैं कि एक शिशु को जन्म देना एक यांत्रिक बात है, ऐसा नहीं है। उसमें मनुष्य का शरीर भी इन्वॉल्व है, पति पत्नी का शरीर इन्वॉल्व है, उनके मन इन्वॉल्व है, उनके आत्मिक जीवन इन्वॉल्व है और प्रभु भी उसमें इन्वॉल्व है। और इसलिए जब प्रभु का वचन कहता है कि बालक को उस मार्ग का अभ्यास दो जिस पर उसे चलना है, तो इसका आरंभ जन्म के पहले हो जाता है। और जब शिशु माँ के उदर में आ जाता है तब वो च, वो जो ट्रेनिंग है वो चलता रहता है। और पैदा होने के बाद तो वो बहुत आ, तीव्र गति से ये ट्रेनिंग का काम आरंभ हो जाता है।
जो लोग प्रभु का वचन आज सुन रहे हैं, इनमें से ज्यादातर लोग ब्रदरन परिवारों से है। इसलिए मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, मेरे प्रिय भाई बहनों, ब्रदरन परिवारों में कुछ बच्चों के पैदा होते ही परिवारों में कुछ प्रैक्टिस, कुछ आदतें माँ-बाप की हुआ करती थी जो आज लगभग नष्ट हो गया है। हम लोग इतने लापरवाह हो गए हैं कि इन जरूरी आदतों को हमने भुला दिया है। उनमें पहली आदत है, बच्चा पैदा होने के बाद लगातार बच्चे से बातचीत करें, उसको समझ में आए या ना आए उससे बातचीत करें। दूसरी बात, बच्चे को एक भरपूर शब्द भंडार दें, जिससे कि हर विषय के ऊपर बच्चा स्पष्टतया सोच सके। सी, हमारा जो शब्द भंडार होता है उसमें और हमारी सोचने की जो शक्ति है इसमें सीधा सीधा संबंध है। इसलिए बच्चे के पैदा होने के बाद उसकी ट्रेनिंग में अगला अगला कदम है उससे बातचीत कीजिए। माँ बात करे, बाप बात करे, समझ में आए या ना आए उससे बातचीत कीजिए। आप में से कई जिन्होंने बच्चे पाले हैं, आपने देखा होगा कि बच्चे से आप बात करें, उसको समझ में आए या ना आए, वो मुस्कुराने लगता है। उसको मालूम है कि मुझे अटेंशन दिया जा रहा है। बच्चा या बच्ची मुस्कुराते हैं, जिसका मतलब है कि उससे बातचीत करने से उसका असर होता है। उससे बातचीत कीजिए, मम्मी डैडी या माँ पापा। इसके बाद जब इतना बोलने लगे तो उसको और भी शब्द भंडार दीजिए। बच्चे की कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है। ऐसा अनुमान है कि एक औसत बच्चा एक तीन चार साल होते होते प्रतिदिन पचास से लेकर सौ शब्द याद कर सकता है। आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल कैसी अनहोनी कह रहे हैं। अनहोनी नहीं है। आप लोगों के बच्चे लोअर केजी में जो किताबें पढ़ते हैं, कभी ध्यान दिया है क्या? अपर केजी में जो किताबें पढ़ते हैं उन पे ध्यान दिया है क्या? पहली में जो किताबें पढ़ते हैं उन पे ध्यान दिया है क्या? आजकल बच्चों को पहली दूसरी में जो पढ़ाया जाता है वो मेरे जमाने में तीसरी चौथी पांचवी में पढ़ाया जाता था।
लेकिन अब बच्चों की कैपेसिटी समझ में आ गई है, इसलिए उनको प्रतिदिन और अधिक पढ़ाया जाता है। तो इसलिए प्रतिदिन उनको शब्द भंडार दीजिए। आप कहेंगे शब्द भंडार कहाँ से आएगा? अरे चारों तरफ शब्द ही शब्द हैं, इस कोई कमी नहीं है। बच्चे को लेकर जब आप चलते हैं तब उसको बताइए ये क्या है, ये अलमारी है, ये चित्र है, ये कैलेंडर है, ये खंबा है, ये लाइट है। मुझे अभी भी याद है जब मैं अपने बेटे को लेकर, जब वो लोअर केजी में था, बस के लिए छोड़ने जाता था या बस से कलेक्ट करके लाता था, तब बताता जाता था ये गधा है, ये घोड़ा है, ये खंबा है। ये मुझे इसलिए याद आया कि वो हमेशा खंबे को कुंबा कहता था। हर दिन मैं पूछता था ये क्या है, खुंबा है। बड़ी मेहनत लगी खुंबे को खंबा करने में, लेकिन उसका फायदा मुझे मिला। आज मेरी उम्र सत्तर के करीब हो गई है, बेटा चालीस क्रॉस कर चुका है। जीवन के हर महत्वपूर्ण निर्णय को लेने से पहले मैं अपने बेटे से कंसल्ट करता हूं। जब वो तीस साल का था तब से मैं हर चीज उससे कंसल्ट करता हूं, महत्वपूर्ण हर बात। क्यों? बचपन में मैंने उस, उसमें जो निवेश किया था, आज मुझे उसका ब्याज मिल रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज मिल रहा है। खंबे को खुंबा करने में बड़ी मेहनत लगी, लेकिन आज जब मैं इस उम्र पे पहुंच गया तो मेरे जीवन में खुंबे को खंबा बनाने में उसका रोल बहुत है। तो इसलिए बच्चे को जिस मार्ग में जाना है उसका प्रशिक्षण देने में ये शुरू शुरू के स्टेप्स हैं। प्रभु ने मदद की तो इसके बाद के जो स्टेप्स हैं उनको हम प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते देखेंगे। इन बातों को समझने के लिए प्रभु हम सबकी मदद करे।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।